Hello जी, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और आप सबका रमज़ान भी बहुत अच्छा जा रहा होगा। और अब तो रमज़ान ना बस ख़त्म ही होने वाला है, थोड़े से ही दिन रह गए हैं। अच्छा, आप लोग बताएं कि आप लोगों का रमज़ान ना कैसा जा रहा है। अच्छा, यहाँ पर मैं सुबह सुबह उठ गई थी, सहरी के टाइम पे मैं रिकॉर्डिंग नहीं करती हूँ, पहले भी मैंने आप लोगों को बताया था। तो यहाँ पर ना मैं अपना बिस्तर वगैरह बना रही थी। अच्छा, कुछ दिनों से मुझे बड़ी आलस चढ़ी हुई है, मुझे इतनी, इतनी नींद आती है, हालांकि मुझे इतनी नींद ना कभी भी नहीं आती। और ये भी है कि गर्मियाँ भी आ गई हैं, सीज़न थोड़ा चेंज हो गया है तो शायद इसीलिए, लेकिन मुझे पहले भी कभी भी ऐसा नहीं हुआ था। अब ज़िंदगी में कोई पहली गर्मियाँ तो आई नहीं है, उससे पहले भी यही होती थी मेरी कंडीशन कि मैं सोती नहीं थी बहुत ज़्यादा, दिन के टाइम पे तो बिल्कुल नहीं। और गार्डन में तो आजकल मैं जा नहीं सकती हूँ क्योंकि इतनी धूप होती है कि जाने का दिल ही नहीं करता। बस थोड़ी देर के लिए ना प्लांट्स को चेक करने के लिए जाती हूँ, और आप भी प्लांट्स को ना देख लो। अच्छा, मैं ना पूरा दिन ऐसे ही लेटी रही थी, आराम <laughs> करती रही थी। और आज शाम के टाइम पे ना मैं बाहर आई थी इफ्तारी वाले टाइम पे, तो ये सीज़न मतलब ये सिचुएशन थी बाहर की। और मिसाल के पेपर हो रहे हैं तो वो अपनी ना पढ़ाई वगैरह कर रही है। अच्छा, आज ना इफ्तारी में ना मेरा कुछ भी खाने को दिल नहीं कर रहा था, तो फिर मेरे जहन में आया कि मैं ना बटर खाती हूँ, जो साल्टेड वाला बटर होता है ना, ये बड़ा मज़े का लगता है। अच्छा, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। और आजकल ना पकौड़े भी नहीं खाए जा रहे, हालांकि मैं आप लोगों से कहती हूँ कि मुझे ना पकौड़े बहुत पसंद है, तो हम लोगों ने तो अब बनाना भी बहुत कम कर दिया क्योंकि अब ना मतलब खाए ही नहीं जाते, तो बंदा क्या वेस्ट करने के लिए खाम खा में बनाता रहे। और आजकल के दिनों में ना और तो कोई रूटीन नहीं है, कोई और एक्स्ट्रा काम मैं नहीं करी होती, बस कुरान पाक पढ़ती हूँ, तो फिर उसी की वीडियो वगैरह मैंने बना ली थी। शाम के टाइम पे मैंने सोचा कि चलो चाय पीते हैं थोड़ा सा, मतलब चाय जो है ना मतलब खुद के टाइम में आ जाती है, मी टाइम में आ जाती है मेरे, तो मैं चाय पीती हूँ, मोबाइल यूज़ करती हूँ, या साथ में मुझे जो बुक पढ़नी हो या कुछ भी सर्च वगैरह करना हो ना, मैं वो करती रहती हूँ। तो इसके लिए मैंने चाय बनाई थी। अच्छा, कभी कभी ना मेरा दिल करता है कि मैं ना दूध वाली चाय बनाऊँ, मतलब जिसके अंदर बिल्कुल भी पानी ना हो, गाढ़ी वाली चाय बनाऊँ और उसके अंदर ना एवरी डे एक्स्ट्रा डाल के पीऊँ, तो वो मुझे बहुत मज़े की लगती है। लेकिन वो कभी कभी चलता है, रोज़ तो इतनी गाढ़ी हुई चाय नहीं पीता बंदा। अच्छा, साथ में ना मैं कुछ खाती ज़रूर हूँ चाय के साथ में, मुझे बहुत आदत हो गई है, बिस्किट हो हो गया, कोई रस वगैरह हो गया, कुछ ना मैं ज़रूर साथ में लेती हूँ। वैसे ये ऐसी वाली कंडीशन नहीं होती कि चाय नहीं मिलेगी तो कुछ हो जाएगा, वैसा तो कुछ नहीं होता, लेकिन कभी-कभी ना मैं चाय वगैरह पी लेती हूँ। हाँ, नाश्ते में तो चाय ज़रूरी होती है क्योंकि जब घर वालों की रूटीन होती है तो उनके साथ रह रह के आपकी भी रूटीन बन जाती है। वैसे अम्मी के घर भी हम लोग ना चाय के साथ में नाश्ता करते थे और यहाँ भी यही रूटीन थी। पूरा दिन तो मैंने कुछ नहीं किया था, फिर मेरे जहन में आया कि चलो ना अब इस टाइम पे थोड़ा सा मैं फ़्रेश फील कर रही थी, तो मैंने सोचा कि ना बुक पढ़ लेते हैं। और ये जो बुक है ना, ये हमारे ना एक सर थे तो वो हमसे क्या करते थे कि ठोस अल्फाज, तो ये ना का बुक जो है ना वो ठोस अल्फाज वाली है, मतलब इनमें जो अल्फाज यूज़ किए हुए हैं वो इजीली समझ नहीं आते, तो उसको ना मतलब रुक रुक कर ठहर ठहर कर आराम से पढ़ना पड़ता है। जैसे स्टोरी वाली बुक होती है तो बंदा कहता है कि बस जल्दी जल्दी आगे बढ़ो, और समटाइम तो हम इससे भी मोटी बुक्स ना एक ही दिन में ख़त्म कर जाते हैं, लेकिन ये उस टाइप की बुक नहीं है, इसको आहिस्ता आहिस्ता पढ़ना पड़ता है, साथ में समझना पड़ता है, तो इसलिए ना इसको मैं स्लो स्लो रीडिंग कर रही हूँ। और ज़्यादा अगर मैं इसको कभी पढ़ लूँ तीन से चार पेजेस तो वो फिर मुझे ऐसे लगता है मैंने कुछ नहीं पढ़ा, पीछे वाला मुझे भूल जाता है।
तो मैं सोच रही हूँ कि इसके साथ में ना कोई और बुक भी ऐड कर लेते हैं या फिर कोई और काम ऐड कर लेते हैं, क्योंकि ये काम तो बस थोड़ा सा ही होता है, पंद्रह मिनट ही लगते हैं इसको पढ़ने में। और जब कोई और काम ना हो तो फिर मैं पढ़ी रहती हूँ, मोबाइल चलाती रहती हूँ, क्योंकि मेरे पास और मोटिवेशन होती नहीं है कि मैंने उठ के कुछ और भी करना है। जब उठ कर कोई और काम करना नहीं होता, क्योंकि ना तो दिन में खाना बनता है और ना ही कोई और कोई ऐसी ख़ास रूटीन होती है। जो काम होते हैं वो सुबह सुबह ही हो जाते हैं, तो इसलिए कुछ समझ ही नहीं आता। तो करते हैं कुछ न्यू काम स्टार्ट करते हैं, वरना बहुत लेज़ी हो जाएंगे। अच्छा, खाला ने मंगाई थी ये फ़ीस्ट, तो ये कैरेमल वाली थी, चॉकलेट वाली नहीं थी। कुछ दिनों से मेरा मीठा जो है ना वो मतलब कम हुआ हुआ है, तो इसको मैंने खाया तो मुझे ये बहुत ज़्यादा मीठी लग रही थी, ये बहुत अजीब सी लग रही थी। हालांकि चॉकलेट तो मेरी फेवरेट है और आजकल ना मुझसे चॉकलेट नहीं खाई जाती क्योंकि मैंने मीठा छोड़ दिया था और अब ना मुझसे <laughs> मीठा खाया ही नहीं जा रहा, मतलब मुझे खुद ही एक अजीब सी बात लग रही है। और मैं सोच रही हूँ कि अब ना मैं ज़्यादा नहीं खाऊंगी। अच्छी बात है, क्योंकि मैं ना बहुत ज़्यादा खा लेती थी जब मीठा खाने बैठती थी। ओके जी, ओके, अल्लाह हाफिज़, मिलेंगे इंशाअल्लाह कल के व्लॉग में।